dadi nani की बताई हुई बहुत ही कमाल के नुस्खे। सबसे पहला है, मिर्च के अचार के डिब्बे में थोड़ी सी हींग डालने से मिर्च लंबे समय तक ख़राब नहीं होती। नेक्स्ट है, खट्टी डकार आने पर गुड़ से बनी शरबती सेंधा नमक मिलाकर पिए। नेक्स्ट है, चीनी के डिब्बे में तीन या चार लौंग डालने से चींटी नहीं आती। नेक्स्ट है, एक मास्क में एक बार मिक्सर में नमक डालकर चला देने से मिक्सर के ब्लेड तेज हो जाते हैं। नेक्स्ट है, यदि फ्रिज में कोई भी खुशबू या बदबू आती है तो आप अटा हुआ नींबू रखने से ख़त्म हो जाएगी। नेक्स्ट है, लहसुन को हल्का सा गर्म करने से उसका छिलका जल्दी उतरता है। नेक्स्ट है, ताज़ा हरा धनिया मसल कर सूंघने से छींकें आना बंद हो जाती है। नेक्स्ट है, दांत पर कच्चे पपीते का रस लगाने से दांत और खुजली की समस्या कुछ ही दिनों में ठीक हो जाती है। नेक्स्ट है, जल जाने पर जले हुए स्थान पर केला मसल कर लगा ले लगा ले फफोले नहीं बनेंगे। नेक्स्ट है, अधिक गर्म कोई भी चीज़ पीने से कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, सफ़ेद प्याज के रस में चीनी मिलाकर पीने से एसिडिटी दूर होती है। नेक्स्ट है, कड़वी चीज़ों के सेवन से सेहत अच्छी रहती है। नेक्स्ट है, लहसुन को आप अंधेरे में रखें, इससे लहसुन जल्दी सूखेगा नहीं। नेक्स्ट है, बरसात के दिनों में मसालों को ख़राब होने से बचाने के लिए उन्हें कांच के जार में रखें। नेक्स्ट है, सिर दर्द होने पर नींबू के रस को माथे पर बम को बम की तरह लगाने से आराम मिलता है। नेक्स्ट है, घुटनों में दर्द हो तो जैतून के तेल से मालिश करें, दर्द कम हो जाएगा। नेक्स्ट है, पानी में हरी इलायची उबालकर पीने से बुखार उतर जाता है। नेक्स्ट है, चावल को कीड़ों से बचाने के लिए चावल में लहसुन, सूखी लाल मिर्च और लौंग रखें। नेक्स्ट है, सलाद काटने काटते समय हमेशा सब्जियां तिरछी काटें, इससे इनका जूस बरकरार रहता है। नेक्स्ट है, सब्जी में खटाई सब्जी पक जाने के बाद ही मिलाए, तभी स्वाद अच्छा आएगा। नेक्स्ट है, बेसन के घोल में जरा सी उड़द के दाल का पेस्ट डाल देने से पकौड़ियों का स्वाद बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, जब भी दिखे डेंगू का लक्षण तो तुरंत करें गिलोय का सेवन। नेक्स्ट है, हरी मिर्च काटने के बाद इमली के पानी से हाथ धो लेने से जलन नहीं होती। नेक्स्ट है, फ्रिज में आधा नींबू काट कर रखने से बदबू दूर होगी और ताजगी बनी रहेगी। नेक्स्ट है, भिंडी पकाते समय सब्जी में एक चम्मच दही डाल दे, भिंडी चिपकेगी नहीं। नेक्स्ट है, दाल को कीड़ों से बचाने के लिए इसमें कस्टर्ड ऑयल की कुछ बूंदें डाल दे। नेक्स्ट है, भिंडी की सब्जी बनाते समय भिंडी में प्याज ज़्यादा डालें, इसे भिंडी चिपचिपा नहीं बनता है। नेक्स्ट है, जब भी आप पकोड़ा बना रहे हैं तो पकोड़े के बैटर में थोड़ा सा अजवाइन डालें, इससे पकोड़ा टेस्टी बनती है। नेक्स्ट है, पनीर की सब्जी बनाते वक्त पनीर को तलने के बाद गर्म पानी में 10 से 15 मिनट के लिए डालकर रखें, इसे पनीर मुलायम होती है। नेक्स्ट है, कुकर में दाल बनाते वक्त कुकर के अंदर एक चम्मच डालने से पानी कुकर के बाहर नहीं आती। नेक्स्ट है, खड़े होकर पानी पीने से जोड़ कमज़ोर होते हैं और घुटनों में हमेशा दर्द बना रहता है। नेक्स्ट है, शरीर में खून की कमी हो तो आधा कप गाजर के जूस में नींबू का रस मिलाकर पिए। धन्यवाद।